नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. खबर मौसम से जुड़ी है, जहां मौसम का ताजा अपडेट लेकर हम हाजिर हो गए हैं। एक तरफ जहां राजधानी patna समेत पूरे Bihar में गर्मी अब देखने को मिल रही है, तो वहीं दूसरी तरफ मौसम विभाग की तरफ से बारिश को लेकर भी Alert बताया जा रहा है। मौसम विभाग की तरफ से जानकारी दी गई है कि Bihar के कुछ जगहों पर वज्रपात के साथ बारिश भी देखने को मिल सकती है। एक तरफ जहां आज और कल यानी कि 30 और 31 मार्च को Bihar के कई जगहों पर बारिश को लेकर मौसम विभाग ने कल ही Alert जारी कर दिया था। मौसम विभाग की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार राजधानी patna का भी मौसम बदल, बदलने वाला है। ऐसे में मौसम विभाग ने मौसम को लेकर और क्या कुछ अपडेट जारी किया है, चलिए हम आपको सब कुछ इस वीडियो में बताते हैं। Bihar में मौसम का मिजाज फिर बदलने वाला है। मौसम विभाग के अनुसार patna समेत Bihar के कुछ जगहों पर 30 मार्च को यानी कि आज गरज के साथ हल्की बारिश होने की संभावना है। मौसम विभाग के अनुसार मोतिहारी, बेतिया, सीतामढ़ी, अररिया और किशनगंज में हल्की बारिश की संभावना है। राजधानी patna में भी बारिश की संभावना मौसम विभाग ने व्यक्त किया है। अधिकतम और न्यूनतम तापमान में अगले कुछ दिनों में बदलाव होने की संभावना नहीं है। मौसम विभाग के अनुसार पश्चिमी विक्षोभ के कारण Bihar के अभी तक गर्मी का अपना रूप नहीं दिखाया है। पश्चिमी विक्षोभ के कारण उत्तर पश्चिम भारत में गैर मानसूनी वर्षा होती है। Bihar में ये नवंबर से मार्च तक प्रभावित रहता है। विभाग के अनुसार Bihar का मौसम शुष्क रहेगा, राजधानी का तापमान बढ़ेगा। शुक्रवार को अधिकतम तापमान चौंतीस दशमलव चार डिग्री सेल्सियस तो न्यूनतम तापमान इक्कीस दशमलव छह डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया है। इस बीच मौसम विभाग के अनुसार सूबे के कुछ जगहों पर 30 मार्च और 31 मार्च को हल्की बारिश होने की संभावना है। 30 को मोतिहारी, बेतिया, सीतामढ़ी, बक्सर, भभुआ, रोहतास, आरा, अरवल और औरंगाबाद में बारिश हो सकती है। और 31 यानी कल 31 मार्च को गया, भभुआ, रोहतास और औरंगाबाद में हल्की बारिश होने की संभावना जताई है। Bihar के अन्य जिलों में आसमान साफ रहेगा। इस दौरान 2 से 3 डिग्री का तापमान जो है उसमें बढ़ोतरी देखने को मिल सकती है। Bihar में अब तक तापमान की क्रमिक बढ़ोतरी होगी। राज्य में बीते 24 घंटे के भीतर गर्मी ने अपना रूप दिखाया है। लोग पंखा चलाकर अब रात को सो रहे हैं। राजधानी patna में शाम के बाद हल्के बादल छाए रहेंगे, हल्की बारिश की संभावना भी है। सूबे के 30 जिलों के अधिकतम तापमान में बढ़ोतरी हुई है। Bihar का सबसे गर्म जिला वैशाली रहा, जिसका तापमान शुक्रवार को सैंतीस दशमलव आठ डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। तो आप देख सकते हैं कि मौसम विभाग की तरफ से मौसम को लेकर Alert जारी किया गया है और Alert 30 और 31 मार्च को यानी आज और कल के लिए जारी किया गया है कि Bihar के कुछ जगहों पर बारिश देखने को मिल सकती है, लेकिन अधिकतर जगहों पर आपको जो है वो गर्मी में बढ़ोतरी देखने को मिलेगी, यानी कि तापमान में बढ़ोतरी देखने को मिलेगा और इसके कारण लोगों को गर्मी सताएगी। आने वाले दिनों में मौसम को लेकर और क्या कुछ अपडेट बताया जाएगा मौसम विभाग की तरफ से, हम आपको ऐसे ही अपने वीडियो के जरिए बताएंगे। फिलहाल के लिए आज के मौसम में इतना ही।
आपके जिले का मौसम का हाल क्या कुछ है हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।